बच्चों, आज का हमारा पाठ है पाठ छः, paar najar ke, यानी नज़र के उस पार। ठीक है, चलो पाठ शुरू करते हैं। ये एक कहानी है। वह एक सुरंगनुमा रास्ता था। आम आदमी के लिए इस रास्ते से होते हुए जाने की मनाही थी, लेकिन छोटू ने एक दिन अपने पापा का सिक्योरिटी पास लिया और जा पहुंचा सुरंग में। फिर क्या हुआ, आगे पढ़ते हैं। छोटू, कितनी बार कहा है तुमसे कि उस तरफ मत जाया करो, फिर पापा क्यों जाते हैं उस तरफ रोज रोज? पापा को काम पर जाना होता है। रोजाना यही वार्तालाप हुआ करता छोटू की माँ और छोटू के बीच। उस तरफ एक सुरंगनुमा रास्ता था और छोटू के पापा इसी सुरंग से होते हुए अपने काम पर जाते थे। आम आदमी के लिए इस रास्ते से जाना मना था। चंद चुनिंदा लोग ही इस सुरंगनुमा रास्ते से जा सकते थे और छोटू के पापा उन्हीं चुनिंदा लोगों में से एक थे। आज छुट्टी थी और छोटू के पापा घर पर आराम फरमा रहे थे। नज़र बचाकर चोरी छिपे छोटू ने पापा का सिक्योरिटी पास हथिया लिया और चल दिया सुरंग की ओर। वैसे तो उनकी पूरी कॉलोनी ही ज़मीन के नीचे बसी थी। यह जो सुरंगनुमा रास्ता था, अंदर दिए जल रहे थे और प्रवेश करने से पहले एक बंद दरवाजे का सामना करना पड़ता था। दरवाजे में एक खांचा बना हुआ था। छोटू ने खांचे में कार्ड डाला, तुरंत दरवाज़ा खुल गया। छोटू ने सुरंग में प्रवेश किया। अंदर वाले खांचे में सिक्योरिटी पास आ पहुंचा था, उसे उठा लिया। कार्ड उठाते ही दरवाज़ा बंद हुआ। छोटू ने चारों तरफ नजरें दौड़ाई। सुरंगनुमा रास्ता ऊपर की तरफ जाता था, यानी ज़मीन के ऊपर का सफ़र करने का आज मौका मिल गया था। मगर कहाँ, मौका हाथ लगते ही फिसल गया। सुरंग में जगह जगह लगाए निरीक्षक यंत्रों की जानकारी छोटू को नहीं थी, मगर छोटू के प्रवेश करते ही पहले निरीक्षक यंत्र में संदेहास्पद स्थिति दर्शाने वाली हरकत हुई। इतने छोटे कद का व्यक्ति आखिर सुरंग में कैसे आया? दूसरे निरीक्षक यंत्र ने तुरंत छोटू की तस्वीर खींच ली। किसी एक नियंत्रण केंद्र में इस तस्वीर की जांच की गई और खतरे की सूचना दी गई। इन सारी गतिविधियों से अनजान छोटू आगे बढ़ रहा था, तभी जाने कहाँ से सिपाही दौड़े चले आए। छोटू को पकड़कर वापस घर छोड़ आए। घर पर माँ छोटू का इंतजार कर रही थी। बस अब तो छोटू की खैरियत न थी। छोटू के पापा न होते तो छोटू का बचना मुश्किल था। छोड़ो भी, मैं इसे समझा दूंगा सब, फिर वह ऐसी गलती कभी नहीं करेगा। पापा ने छोटू को बचा लिया। बोले, छोटू, मैं जहाँ काम करता हूँ ना, वह क्षेत्र ज़मीन के ऊपर है। आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ के माहौल में जी नहीं सकता। तो फिर आप कैसे जाते हैं वहाँ? छोटू का सवाल लाजिमी था।
मैं वहाँ एक खास किस्म का स्पेस सूट पहनकर जाता हूँ। इस स्पेस सूट से मुझे ऑक्सीजन मिलता है, जिससे मैं सांस ले सकता हूँ। इसी स्पेस सूट की वजह से वहाँ की ठंड से मैं अपने आप को बचा लेता हूँ। खास किस्म के जूते की वजह से ज़मीन के ऊपर मेरा चलना मुमकिन है। ज़मीन के ऊपर चलने फिरने के लिए हमें एक विशेष प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता है। छोटू सुन रहा था। पापा आगे बताने लगे, एक समय था जब अपने मंगल ग्रह पर भी सभी लोग ज़मीन के ऊपर ही रहते थे, बगैर किसी तरह के यंत्रों की मदद के। वे किसी खास किस्म की पोशाक के हमारे पुरखे ज़मीन के ऊपर रहा करते थे। लेकिन धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन आने लगा। कई तरह के जीव धरती पर रहा करते थे। एक के बाद एक सब मरने लगे। इस परिवर्तन की जड़ में था सूरज में हुआ परिवर्तन। सूरज से हमें रोशनी मिलती है, उष्णता मिलती है। इन्हीं तत्वों से जीवों को पोषण मिलता है। सूरज में परिवर्तन होते ही यहाँ का प्राकृतिक संतुलन भी बिगड़ गया। प्रकृति के बदलने का रूप सामना करने में यहाँ के पशु पक्षी, पेड़ पौधे, अन्य जीव अक्षम साबित हुए। केवल हमारे पूर्वज ने इस स्थिति का सामना किया। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। मैं आगे बताऊंगी कि कहाँ की बात हो रही है और क्या बात हो रही है। अपने तन, अपने तकनीकी ज्ञान के आधार पर हमने ज़मीन के नीचे अपना घर बना लिया। ज़मीन के ऊपर लगे विभिन्न यंत्रों के सहारे हम सूर्य शक्ति, सूरज की रोशनी और गर्मी का इस्तेमाल करते आ रहे हैं। उन्हीं यंत्रों के सहारे हम यहाँ ज़मीन के नीचे रह रहे हैं। ठीक है, इसके लिए बड़ी सतर्कता बरतनी पड़ती है। मुझ जैसे कुछ चुनिंदा लोग ही इन्हीं यंत्रों का ध्यान रखते हैं। जब बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी यही काम करूंगा, छोटू ने अपनी मंशा जाहिर की। बिल्कुल, मगर उसके लिए खूब पढ़ना होगा, माँ और पापा की सारी बातें सुननी होगी, माँ ने कहा। दूसरे दिन छोटू ने पापा का पापा दूसरे दिन छोटू के पापा काम पर चले गए। देखा तो कंट्रोल रूम का जो वातावरण था वो बदला बदला सा था। शिफ्ट ख़त्म कर घर जा रहे स्टाफ के प्रमुख ने टीवी स्क्रीन की तरफ इशारा किया। स्क्रीन पर एक बिंदु झलक रहा था। वह बताने लगा कि यह कोई आसमान का तारा नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर से पता चल रहा है कि यह अपनी जगह अड़िग नहीं है। पिछले कुछ घंटों के दौरान इसने अपनी जगह बदल ली है। कंप्यूटर के अनुसार यह हमारी धरती की तरफ बढ़ रहा है। ठीक है, तो देखो बेटा, ये जो हमारा छोटू है और इसकी फैमिली, इसके मम्मी पापा, ये लोग कहाँ रह रहे हैं? मंगल ग्रह पे। वो भी मंगल ग्रह पे कहाँ? मंगल ग्रह की धरती के नीचे, क्योंकि धरती के ऊपर अब वातावरण उनके रहने लायक नहीं है। धरती के ऊपर उन्होंने अपना एक स्पेस एजेंसी या ऐसे कुछ तकनीक बना रखी है जहाँ पे यंत्र वगैरह लगे हुए हैं और अब उन्हें कंप्यूटर स्क्रीन पे कुछ दिखाई दे रहा है जो उनकी धरती की तरफ बढ़ रहा है। उनकी धरती यानी मंगल ग्रह की तरफ बढ़ रहा है। आगे पढ़ते हैं।
अंतरिक्ष यान तो नहीं है? छोटू के पापा ने अपना संदेह प्रकट किया। संदेह हमें भी है, आप अब इस पर बराबर ध्यान रखिएगा। छोटू के पापा सोच में डूब गए। क्या सचमुच अंतरिक्ष यान होगा? कहाँ से आ रहा होगा? सौर मंडल में हमारी धरती के अलावा और कौन से ग्रह हैं जिन पर जीवों का अस्तित्व होगा? कैसे हो सकता है? और अगर होगा भी तो क्या इतनी प्रगति कर चुका होगा कि अंतरिक्ष यान छोड़ सके? ये छोटू के पापा अपने मन में सोच रहे हैं यान को देख के। वैसे तो हमारे पूर्वजों ने भी अंतरिक्ष यानों उपग्रहों का प्रयोग किया था, मगर अब हमारे लिए यह असंभव है। उसके लिए आवश्यक मात्रा में ऊर्जा हो तो काश इस नए मेहमान को नज़दीक से देखा जा सकता हो। हाँ, अगर वह इसी तरफ आ रहा है तब तो यह संभव हो सकेगा कि हम उसे देखें। ठीक है, कोई अंतरिक्ष यान यानी सैटेलाइट मंगल ग्रह की तरफ बढ़ रही है। अब अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिकी हाथ बाहर निकला। ठीक है, कोई रोबोट। हर पल उसकी लंबाई बढ़ रही थी उस हाथ की। छोटू के पापा ने अवलोकन जारी रखा। कॉलोनी की प्रबंध समिति ने सभा बुलाई। ठीक है, अध्यक्ष भाषण दे रहे थे। हाल ही में मिली जानकारी से पता चलता है कि दो अंतरिक्ष यान हमारे मंगल की तरफ बढ़ते चले आ रहे हैं। इनमें एक अंतरिक्ष यान हमारे गिर्द चक्कर काट रहा है। कंप्यूटर के अनुसार यह अंतरिक्ष यान नज़दीक के ही किसी ग्रह ने छोड़ा है। हमें आगे पता चलेगा कि यह यान किसने छोड़ा। ठीक है, ऐसी हालत में हमें क्या करना चाहिए, इसकी कोई सुनिश्चितता योजना बनाई जानी चाहिए। नंबर एक, आपका क्या ख्याल है? नंबर एक वहाँ के एक एक आदमी का नाम है या फिर नाम दिया गया है जो वहाँ पे ही काम करता है, मेंबर है उनके एजेंसी का। ठीक है, वो उसके ही ऊपर जो है सुरक्षा की सारी जिम्मेदारी है नंबर एक पर। ठीक है ना, तो उन्होंने कुछ कागज़ समेटते हुए बोला कि इन दोनों अंतरिक्ष यानों को जलाकर खाक कर देने की क्षमता हम रखते हैं, मगर इससे हमें कोई जानकारी हासिल नहीं होगी। अगर हम यानों को खाक कर देंगे जला के तो हमें कोई जानकारी नहीं मिलेगी कि ये कहाँ से आया। अंतरिक्ष यान बेकार बेकार करके ज़मीन पर उतरने पर मजबूर कर देने वाले यंत्र हमारे पास नहीं हैं। हालांकि अगर ये अंतरिक्ष यान खुद ब खुद ज़मीन पर उतरेंगे तो उन्हें बेकार कर देने की क्षमता हम में है। मेरी जानकारी के अनुसार इन अंतरिक्ष यानों में सिर्फ यंत्र है, किसी तरह के जीव इसमें सवार नहीं है। ये नंबर वन ने बोला। ठीक है ना, नंबर एक की बात सही लगती है। नंबर दो, अब नंबर दो जो है वहाँ का एक कर्मचारी जो काम करता है वो एक वैज्ञानिक है। वह बोलते हैं कि हालांकि यंत्रों को बेकार कर देने से हमें भी मतलब खतरा है, इनके बेकार होते ही दूसरे ग्रह के लोग हमारे बारे में जान जाएंगे कि मतलब इन्हें ख़त्म किसने किया, ज़रूर मंगल ग्रह पर कुछ लोग हैं। इसलिए मेरी राय में हमें सिर्फ अवलोकन करते रहना चाहिए, सिर्फ देखते रहना चाहिए कि हो क्या रहा है। जहाँ तक हो सके हमें अपने अस्तित्व को छिपाए रखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है जिन लोगों ने अंतरिक्ष यान भेजे हैं वे कल को इनसे भी बड़े अंतरिक्ष यान भेज दे, है ना।
हमें यहाँ का प्रबंध कुछ इस तरह रखना चाहिए जिससे इन यंत्रों को गलतफहमी हो जाए कि इस ज़मीन पर कोई भी चीज़ नहीं है। ठीक है, अध्यक्ष महोदय से मैं यह दरख्वास्त करता हूँ कि इस तरह का प्रस्ताव हमारे यहाँ किया जाए। अब नंबर तीन की बारी। नंबर तीन एक सामाजिक व्यवस्था का काम देखता है। उनकी बात के जवाब में अध्यक्ष कुछ बोलने ही जा रहे थे कि फ़ोन की घंटी बजी। अध्यक्ष अध्यक्ष ने चोंगा उठाया यानी फ़ोन उठाया। एक मिनट बाद सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, भाइयों, अंतरिक्ष यान क्रमांक एक, इन्होंने अंतरिक्ष यान को नाम दिया है अंतरिक्ष यान क्रमांक एक, दो अंतरिक्ष यान है ना, तो एक दे दिया और दूसरे को दो, हमारी ज़मीन पर उतर चुका है। वह दिन छोटू के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण दिन था। पापा उसे कंट्रोल रूम ले गए थे। आज देखो पप्पू को, मतलब पापा ने छोटू को अपने साथ कहाँ ले गए हैं, कंट्रोल रूम। यहाँ से अंतरिक्ष यान क्रमांक मतलब साफ नजर आ रहा था। कैसा अजीब लग रहा है यहाँ, इसके अंदर क्या होगा पापा, छोटू ने पूछा। अभी नहीं बताया जा सकता, दूर से ही इसका निरीक्षण जारी है, उस पर बराबर हमारा ध्यान है, उसके हर अंग पर हमारा नियंत्रण है, वक्त आने पर ही हम अगला कदम उठाएंगे, छोटू के पापा ने बताया। उन्होंने छोटू को एक कंसोल दिखाया जिस पर कई बटन थे, ठीक है ना, बटन बने होते हैं ना, एक बड़ा सा कीबोर्ड की तरह होता है। अब अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिक यांत्रिक हाथ बाहर आया, ठीक है, यान से, सैटेलाइट से, और जो हर पल जो है बढ़ता जा रहा था। वह शायद ज़मीन तक पहुंचकर मिट्टी उकेरना चाहता था। मतलब एक रोबोट जैसा निकला ये, जिसका हाथ बाहर था, वो मिट्टी लेना चाहता था मंगलयान की, ठीक है। सब लोग स्क्रीन पर दिखाई दे रहे थे, अंतरिक्ष यान की इस हरकत को ध्यान से देख रहे थे, सिवाय एक के, उसका ध्यान कहाँ था और क्यों था। देखो छोटू का सारा ध्यान कंसोल पैनल पर था। कंसोल का एक बटन दबाने की अपनी इच्छा को वह रोक नहीं सका, ठीक है। जो बटन उसे दिखाई दे रहा था ये रेड बटन था, जो वो दबाने से खुद को रोक नहीं पाया और उसने बटन दबा दिया और सहसा खतरे की घंटी बजी। उसने गलत बटन दबाया। सबकी निगाहें कंसोल की तरफ मुड़ी। पापा ने छोटू को अपनी तरफ खींचते हुए झापड़ रसीद यानी थप्पड़ मारा और लाल बटन को दोबारा से वैसे ही ऑफ कर दिया जैसे पहले था। मगर उस तरफ अब अंतरिक्ष यान के उस यांत्रिकी हाथ की हरकत सहसा रुक गई और यंत्र बेकार हो गया। लेकिन इस बटन दबाने से क्या हुआ, यंत्र बेकार हो गया जो हमें कंप्यूटर में दिखाई दे रहा था। अब ये थी मंगल ग्रह की बात। अब आते हैं उधर पृथ्वी पर, यानी हमारे अर्थ की बात हो रही है। हमारी पृथ्वी पर National Aeronautics and Space Administration यानी नासा द्वारा प्रस्तुत वक्तव्य ने सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। नासा ने क्या रिपोर्ट जारी की कि मंगल की धरती पर उतरा हुआ अंतरिक्ष यान वाइकिंग अपना निर्धारित कार्य कर रहा है, हालांकि किसी अज्ञात कारणवश अंतरिक्ष यान का यांत्रिक हाथ बेकार हो गया।
नासा के तकनीशियन इस बारे में जांच कर रहे थे तथा इस यांत्रिक हाथ को दुरुस्त करने की कोशिश भी कर रहे हैं जो मंगल ग्रह पर खराब हो गया जिसका हाथ। इसके कुछ ही दिनों बाद पृथ्वी के सभी प्रमुख अखबारों ने छापा कि नासा के तकनीशियनों को रिमोट कंट्रोल के सहारे वाइकिंग को दुरुस्त करने में सफलता मिली है। यांत्रिक हाथ ने अब मंगल ग्रह की मिट्टी के विभिन्न नमूने इकट्ठे करने आरंभ कर दिए हैं। पृथ्वी के वैज्ञानिक मंगल की इस मिट्टी का अध्ययन करने के लिए बड़े उत्सुक हैं। उन्हें उम्मीद थी कि इस मिट्टी के अध्ययन से इस बात का पता लगाया जा सकेगा कि क्या मंगल ग्रह पर भी पृथ्वी की तरह जीव सृष्टि अस्तित्व है। यह प्रश्न एक रहस्य है। ठीक है, हम पृथ्वी वालों ने, हमारी पृथ्वी की एजेंसी जो है नासा ने एक जो है अंतरिक्ष यान भेजा मंगल ग्रह पे, जहाँ पे कौन रहता था? छोटू और उसका परिवार। ठीक है, तो ये चलो बच्चों प्रश्न अभ्यास कर लेते हैं। पहला प्रश्न है कि छोटू का परिवार कहाँ रहता था? देखो मैंने आपको बताया मंगल ग्रह पे रहता था और वहाँ पे भी जमी ज़मीन के नीचे सुरंग में, क्योंकि ज़मीन के ऊपर स्थिति उनकी रहने लायक नहीं थी मंगल ग्रह की। ठीक है, दूसरा प्रश्न है कि छोटू को सुरंग में जाने की इजाज़त क्यों नहीं थी? पाठ के आधार पर लिखो। क्यों नहीं छोटू जा सकता था अंदर? देखो बच्चों पाठ के दूसरे पेज पे ही दिया हुआ है। क्यों नहीं जा सकता था वो सुरंग में? क्योंकि सुरंग का रास्ता ऊपर जाता था ज़मीन पे, और वह क्षेत्र वह क्षेत्र जो ज़मीन से ऊपर था वहाँ आम आदमी नहीं जा सकते थे, क्योंकि वहाँ का माहौल जीने के लायक नहीं था। वहाँ पे किस्म का स्पेस सूट पहनकर जाना पड़ता था जिससे कि उन्हें ऑक्सीजन मिलती थी। ठीक है, और अगले पेज पे दिया है देखो खास किस्म के जूते भी पहनने पड़ते थे, है ना। ज़मीन के ऊपर चलने फिरने के लिए विशेष प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता था। ठीक है, तो इसलिए जो है छोटू सुरंग में नहीं जा सकता था, लेकिन उसके पापा जा सकते थे क्योंकि वो वहाँ काम करते थे, उनको प्रशिक्षण था, उनके पास जूते थे, सूटकेस था, सब कुछ था। प्रश्न नंबर तीन, कंट्रोल रूम में जाकर छोटू ने क्या देखा और वहाँ उसने क्या किया? देखो बेटा पिछले ही पेज पे जब छोटू के पापा उसको लेके गए थे ऊपर, तो छोटू का सारा ध्यान कंसोल पैनल पे था और कंसोल पैनल पर एक बटन थी जो उसको बार बार अपनी ओर खींच रहा था। वह लाल लाल बटन उसे अपनी ओर खींच रहा था और उसने क्या किया, उस लाल बटन को दबा दिया। ठीक है, यही इसका उत्तर है। प्रश्न चार पूछ रहा है, इस कहानी के अनुसार मंगल ग्रह पर कभी आम जीवन था, वह सब नष्ट कैसे हो गया, इसे लिखो। मंगल ग्रह की कहानी, वह नष्ट कैसे हो गया, उस पर कभी जीवन था, इस कहानी के आधार पे। तो हाँ बेटा, इस कहानी, ये कहानी ही मंगल ग्रह की है। यहाँ पेज नंबर छत्तीस पे जो छोटू के पापा बताते हैं कि कैसे मंगल ग्रह पे जो है सब कुछ नष्ट हुआ। देखो उन्होंने कहानी सुनाई थी ना कि एक समय था जब उनके मंगल ग्रह पर सभी लोग ज़मीन पर रहते थे, लेकिन क्या हुआ कि यंत्रों की मदद के लिए किसी खास में किसी पोशाक के उनके पुरखे जो है ज़मीन के ऊपर रहा करते थे। धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन आने लगा, कई तरह के जीव धरती पर रहा करते थे, एक के बाद एक सब मरने लगे। ये परिवर्तन किस कारण हुआ था?
सूरज में हुए परिवर्तन के कारण, जिससे उन्हें रोशनी मिलती थी, उष्णता मिलती थी। इन्हीं तत्वों से जीवों का पोषण होता था। लेकिन जब सूरज में परिवर्तन हुए तो प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया और धीरे धीरे प्रकृति जो है बदल कर रूप उसका सामने आया। यहाँ के पशु पक्षी, पेड़ पौधे, अन्य जीव सब कुछ मर गए, वो जिंदा नहीं रहे। लेकिन सिर्फ छोटू और उसके परिवार के पूर्वज जिंदा रहे थे, जिनकी वजह से छोटू और उनके पापा जो है आज वहाँ पे सुरंग में रह रहे थे। प्रश्न पाँच, कहानी में अंतरिक्ष यान को किसने भेजा था? अभी हमने पढ़ा था पिछले ही पेज पे ये कि पृथ्वी पर National Aeronautics and Space Administration यानी नासा द्वारा जो है ये सैटेलाइट या अंतरिक्ष यान मंगल ग्रह पर भेजा गया था। प्रश्न छः पूछ रहा है कि नंबर एक, नंबर दो और नंबर तीन, यानी जो वहाँ मंगल ग्रह पर उनकी जो एजेंसी में ये तीन लोग थे सुरंग में जो रहते थे, उन्होंने अटपटे से मतलब अजनबी से निपटने के लिए कुछ अलग ही तरीके बताए थे। कौन कौन से तरीके बताए थे वो बताना है। तो हम पीछे चलेंगे। हाँ देखो यहीं पे ये रहा नंबर एक। नंबर एक ने क्या किया कि कुछ कागजों को समेटते हुए क्या कहा उसने कि इन दोनों अंतरिक्ष यानों को जलाकर खाक कर देने की हमारे पास क्षमता तो है, मगर हम इसे हमें इससे कोई जानकारी नहीं मिलेगी और अंतरिक्ष यान जो है ना बेकार करने से ज़मीन पर उतरने पर मजबूर कर देने वाले यंत्र हमारे पास नहीं हैं। इसलिए अगर ये अंतरिक्ष यान खुद ब खुद ज़मीन पर उतरेंगे तो हम इन्हें बेकार कर देंगे बाद में, ठीक है ना। मेरी जानकारी अनुसार इन इन अंतरिक्ष यानों में सिर्फ यंत्र हैं, कोई लोग नहीं है, कोई जीव नहीं है, सिर्फ रोबोट्स हैं, ठीक है ना। ये नंबर वन ने कहा था। नंबर दो ने क्या कहा था, ये वैज्ञानिक थे, इन्होंने कहा था कि यंत्रों को बेकार करने कर देने में भी खतरा है, इससे क्या होगा दूसरे ग्रह के लोगों को पता चल जाएगा कि यहाँ पर भी लोग रहते हैं, ठीक है। ऐसे ही तो उन्होंने कहा कि जहाँ तक हो सके हमें अपने अस्तित्व को छिपा के रखना चाहिए। फिर नंबर तीन थे, वो कुछ कहते इससे पहले ही जो है फ़ोन बज गया था, ठीक है, फ़ोन बज गया और फिर ये दिखा दिखाया गया था कि कंप्यूटर में कि अंतरिक्ष यान में से कोई एक हाथ जो है निकल रहा है, जिसको इन्होंने बोला था अंतरिक्ष यान क्रमांक एक, ठीक है। तो हमारे छः के छः प्रश्न उत्तर हो गए हैं और आपको पाठ भी समझ आ गया होगा, है ना। मंगल ग्रह के बारे में था और पृथ्वी से, पृथ्वी की एजेंसी जो है नासा, उसने यहाँ से अंतरिक्ष यान भेजा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये कहानी समझ आ गई होगी।